Subscribe the channel and press the bell icon for upcoming videos. Hello friends, welcome to my channel Pharmacology Concepts by Rajesh Choudhary, and in this video I will discuss about the electrophilic substitution reactions of the benzene. तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे benzene के benzene में होने वाले Electrophilic Substitution Reactions के बारे में। चाहे बात करें nitration की हो, sulphonation की हो या halogenation की हो, या फिर जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके Friedel Crafts alkylation and Friedel Crafts acylation. इन दो टॉपिक से मीन्स Friedel Crafts acylation और एल्काइलेशन से क्वेश्चंस फ्रिक्वेंटली आते हैं, चाहे वो मेजरली ऑब्जेक्टिव्स आते हैं, चाहे किसी भी फील्ड के हो, फार्मेसी के हों, आप नर्सिंग के हों या फिर आप केमिस्ट्री, जो भी केमिस्ट्री में हो, चाहे इलेवन ट्वेल्थ की हो, तो उससे ऑब्जेक्टिव्स बनते हैं। तो इस वीडियो को पूरा देखिए ताकि आपको डिटेल नॉलेज हो सके ये किस तरीके से काम करते हैं। हम थोड़ा डिटेल में बात करेंगे इस टॉपिक को लेकर। So if you want to watch my previous videos regarding the organic chemistry, you can check the description box below or by using this link. So now let's discuss about the topic. तो electrophilic substitution reactions, इसमें मतलब अल्टीमेटली कहने का मतलब ये है कि benzene में जो है आपके इलेक्ट्रोफाइल जो भी हैं, जैसे कि बात करें हम ये benzene है, benzene में जो है एक तरीके से ये जो पाई बॉन्ड्स हैं जिसमें पाई इलेक्ट्रॉन का क्लाउड्स होते हैं, इलेक्ट्रॉन ज़्यादा हैं, इसका मतलब उनको इलेक्ट्रॉन की ज़रूरत नहीं है, उनको ज़रूरत है प्रोटॉन की, जो कि होते हैं, जो कि मतलब इसका मतलब क्या है, ये न्यूक्लियोफाइल है या न्यूक्लियस लविंग एलिमेंट्स हैं इस कंपाउंड्स में। मतलब ये क्या है, प्रोटॉन है, ठीक है, ये H है, प्रोटॉन है, आवारा तत्व है, पता ही है। तो ये H plus के आयन के रूप में निकलेगा, इसका मतलब उसके पास इलेक्ट्रॉन नहीं होगा। अल्टीमेटली क्या होगा, वो एक तरीके से इलेक्ट्रोफाइल है या फिर इलेक्ट्रॉन लविंग एलिमेंट्स हैं इस कंपाउंड के लिए। सिमिलरली कुछ कंपाउंड्स होते हैं जो कि इससे रिएक्ट करेंगे, चाहे वो एच एन ओ थ्री हो या फिर आपके एसिटाइल क्लोराइड हो या मिथाइल क्लोराइड हो या कुछ भी हो, तो उसमें भी एक न्यूक्लियोफाइल होगा और एक इलेक्ट्रोफाइल होगा। तो इस केस में जो ई है वो इलेक्ट्रोफाइल है जो कि ई प्लस में चेंज होगा, और एक न्यूक्लियोफाइल होता है जो कि एन न्यूक्लियस माइनस में चेंज होगा, इस तरीके से, ठीक है। तो जो प्लस है उसके पास माइनस नहीं है या फिर उसके पास इलेक्ट्रॉन नहीं है, तो इसलिए ये इलेक्ट्रोफाइल है, मतलब इलेक्ट्रॉन लविंग एलिमेंट है। ये फिर जो है इस H, क्योंकि H भी एक तरीके से इलेक्ट्रॉन लविंग एलिमेंट है, तो इसके साथ में सब्स्टिट्यूशन होगा और ये एक्सचेंज होगा एक तरीके से। तो यहाँ पे E आ जाएगा और जो H है वो इससे अटैच हो जाएगा। तो इस तरीके से जो अदला बदली है या जो एक्सचेंज है उसी को बोलते हैं सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस। यहाँ पे किसका हो रहा है, यहाँ पे हो रहा है आपके इलेक्ट्रोफाइल का, इसलिए इस रिएक्शंस को हम बोलते हैं Electrophilic Substitution Reactions. तो उसमें जो मेजर है वो आपके nitration, sulphonation, halogenation, alkylation और acylation है। तो हम बात करते हैं पहले nitration की।
तो ये आपके बेसिक रिएक्शन है आपके nitration का, जो कि होता है benzene पे। ये benzene ring है। आप जब एग्जाम पे लिखते हैं तो हमेशा इसका जो नाम है वो डिटेल लिखा कीजिए। ये आपका क्या है, benzene, ये क्या है आपका नाइट्रोबेंजीन, ठीक। तो इस तरीके से इसका बेसिक रिएक्शंस होता है। अभी होता कैसे, स्टेप बाय स्टेप तीन स्टेप में होते हैं, जो कि हम पिछले वीडियो में बात कर चुके हैं। चाहे आप नहीं देखें तो डिटेल में देखिए ताकि आपको इजीली और समझ में आ सके। तो पहले स्टेप में जो है आपका जो ये मॉलिक्यूल्स हैं, जो एच एन ओ थ्री हैं, एक तरीके से वो रिएक्टेंट हैं, मेन रिएक्टेंट हैं, इसी से ही आपके न्यूक्लियोफाइल और इलेक्ट्रोफाइल में कन्वर्ट्स होंगे। तो पहले स्टेप क्या है, फॉर्मेशन ऑफ इलेक्ट्रोफाइल्स, ठीक है, ऑफ द रिएक्टेंट। तो पहला स्टेप में क्या बनेगा आपका, सो, पहले स्टेप में क्या बनेगा आपका, फॉर्मेशन ऑफ इलेक्ट्रोफाइल्स, इसमें इलेक्ट्रोफाइल्स बनता है। तो इस तरीके से बनेगा। ये आपका कैटलिस्ट हैं, ये आपके आपके रिएक्टेंट हैं जो कि है एच एन ओ थ्री। तो एच एन ओ थ्री जो है आपके एन ओ टू प्लस, क्योंकि नाइट्रो का ऐड हो रहा है तो एन ओ टू बनेगा, तो एन ओ टू प्लस आपका फॉर्मेशन होगा जो कि है आपका इलेक्ट्रोफाइल, और बनेगा two H S four minus और एच ओ थ्री प्लस। तो ये जो फिर आपके इलेक्ट्रोफाइल है वो इस benzene पे अटैक करेंगे, इस एरोमेटिक रिंग पे अटैक करेंगे। तो सेकेंड स्टेप में क्या होता है, attack of the electrophiles to the aromatic ring and formation of carbonium ion. तो उसमें इस तरीके से होगा। तो इस तरह से अटैक होने के बाद आपका ये बनेगा, आपका जो नाइट्रो इस पर ऐड होगा। अब अभी यहाँ पे एच जो है रिप्लेस नहीं हुआ है, इसमें कार्बोनियम आयन बनेगा, उसका रेजोनेंस होगा, स्टेबिलिटी कंफर्म होगा। तो जाहिर सी बात है सभी सारी जगह पे एक ही स्टेबिलिटी होगी, इसलिए यहीं पे आपका रहेगा। उसके बाद जो है इसमें जो आपके बॉन्ड्स हैं वो वापस अपने एरोमेटिक रिंग, क्योंकि आपका जो इस ये देखिए ये अभी जो है एक तरीके से प्रॉपरली रेजोनेंस इसमें पॉसिबिलिटी नहीं है, तो ये जो है इसमें एडअप होंगे। एडअप होने के बाद क्योंकि इस कंडीशन पे ये एंटी एरोमेटिक कंपाउंड्स हैं, पता ही आपको, वन टू और थ्री फोर, तो ये आपके एरोमेटिक तो हैं, साइक्लिक भी हैं, रेजोनेंस भी हो रहा है, pi sigma pi sigma plus sigma यहाँ पे नहीं हो रहा है, तो नहीं हो रहा है, इसलिए ये जो है आपके नॉन एरोमेटिक हैं, तो अल्टीमेटली ये स्टेबल नहीं है। तो वापस जो है आपके जो हाइड्रोजन हैं वो अपने जो बॉन्ड्स को हैं यहाँ पे एरोमेटिक रिंग पे दे देंगे, और ये जो बचा जो न्यूक्लियोफाइल है, आपका जो न्यूक्लियोफाइल है आपका एच एस ओ फोर, वो रेट करेगा फिर आपके इस एच से। तो ये हो गया आपका फाइनल प्रोडक्ट, ठीक है। तो इस तरीके से जो एच एस ओ फोर है, जो माइनस है, जो कि आपके न्यूक्लियोफाइल है, वो इस इलेक्ट्रोफाइल के साथ में एडअप होगा एच टू फोर बन गया और ये जो फिर बॉन्ड वापस आ गया और रिंग फॉर्म में कन्वर्ट्स हो गया और ये नाइट्रो अपना ऐड हो गया। तो इस तरीके से आपका जो प्रोसेस है वो चलता है आपके nitration के केस में। इसमें आपको याद रखना है ये रिएक्शंस मेन है, ये भी आपको याद रखना है। अगर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो आपको ये डिटेल लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर लॉन्ग क्वेश्चंस आते हैं या अकेला एक क्वेश्चन आता है, discuss about the electrophilic reactions and the detail about nitration process, उस कंडीशन में ये आपको लिखना पड़ेगा। लेकिन केवल आता है लॉन्ग क्वेश्चन में discuss about the electrophilic substitution reactions of the benzene, तो उस केस में केवल आप शॉर्ट वे पे लिख सकते हैं सारे रिएक्शंस को, और जो इलेक्ट्रोफिलिक के जो मेन मैकेनिज्म है, स्टेप है, वो लिख के आप ख़त्म कर सकते हैं। तो ये आपके ऊपर है कि आपके मार्क्स कितने के आ रहे हैं, टाइम कितना है और कितना आप लिख सकते हैं। अगर डिटेल लिखेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, वो अच्छी बात है। अब आते हैं नेक्स्ट की ओर, वो है आपका sulphonation. तो ये आपके बेसिक रिएक्शन है आपके sulphonation का। ये benzene है, ये आपके फ्यूमिंग एच टू एस ओ फोर और आपके concentrated H two S four with the heating of one hundred degree. तो इस पर हम हीट करेंगे तो ये अल्टीमेटली बनेगा benzene सल्फोनिक एसिड। तो ये एक तरीके से जो रिएक्शंस हैं सेम उसी स्टेप पे होंगे। इसमें जो कैटलिस्ट और आपके जो रिएक्टेंट हैं वो दोनों एच टू एस ओ फोर ही होंगे। तो बात करते हैं पहले वन बाय वन। तो पहले स्टेप में क्या बनेगा, फॉर्मेशन ऑफ इलेक्ट्रोफाइल। तो इसमें एच टू एस ओ फोर ही होंगे, तो two H two S O four. अब जाहिर सी बात है आपको S O three H plus तो बनना ही बनना है, नो डाउट। इसमें बनेगा आपका एस ओ थ्री, ठीक, और क्या बनेगा आपका H S O four minus plus H three O plus, ये बनेगा। अब यहाँ पे देख रहे होंगे यहाँ प्लस साइन नहीं है, इसका मतलब ये इलेक्ट्रोफाइल नहीं है, ऐसा नहीं है। इसमें भी जो आपके इलेक्ट्रॉन्स हैं वो यहाँ पे पाई बॉन्ड्स मूव करेंगे तो अल्टीमेटली क्या होगा, ये इस तरीके से बनेंगे। तो ये जो हैं आपके एडअप होंगे। तो नेक्स्ट स्टेप में क्या होता है, आपका जो benzene है वो जो एरोमेटिक रिंग है वो आपके अटैक करेगा इस इलेक्ट्रोफाइल को। इलेक्ट्रोफाइल अटैक होने के कारण जो है ये आपके बॉन्ड यहाँ बन जाएंगे इस तरीके से। इस तरीके से बनने के बाद उसमें रेजोनेंस होगा, स्टेबिलिटी होगी, कार्बोनियम आयन बनेगा। और उसके बाद जो है आपका ये जो बॉन्ड्स हैं वापस एरोमेटिक रिंग की ओर आएंगे आपके एरोमेटिक को मेंटेन करने के लिए। उसके बाद जो है ये जो इलेक्ट्रो न्यूक्लियोफाइल, सॉरी ये जो इलेक्ट्रोफाइल है वो वापस इस न्यूक्लियोफाइल के साथ में जो यहाँ बना हुआ है उसमें अटैच होगा तो क्या होगा, एच टू एस ओ फोर बनेगा और क्या बनेंगे आपके एस ओ थ्री माइनस। फिर जो बचा आपका H H O three plus, ये रेट करेंगे इस कंडीशन पे, और यहाँ पे जो है एक एच आयन यहाँ पे आएंगे तो बनेंगे एस ओ थ्री एच जो कि आपका benzene सल्फोनिक एसिड है, और यहाँ से एक एच टू ओ वाटर के रूप में निकलेगा। तो ये आपके बेसिक प्रोसेस हैं आपके sulphonation का। तो sulphonation में क्या बनेगा, benzene sulphonic acid is the main product of the benzene from the electrophilic substitution reactions of the sulphonation. So अब बात करेंगे नेक्स्ट में हम लोग halogenation की ओर। अब नोट करना चाहते हैं तो नोट करते रहिए ताकि आपको भी इजी पड़े।
ठीक है, ओके। तो ये आपके बेसिक रिएक्शन है आपके halogenation का, means addition of substitution reaction of the halogen. तो इसमें जो क्लोराइड आयन है या क्लोराइड या ब्रोमाइड या फ्लोराइड या आयोडीन जो भी हम सकते हैं, जो रिएक्शन की जो रिएक्टिविटी है वो आपके इस केस में fluoride then chloride then bromide then iodine. अगर हम बात करें, हम अगर हम एक साथ हम क्लोरीन को या फ्लोरेट को या फिर ब्रोमीन को लेते हैं तो उस कंडीशन में जो है फ्लोरोबेंजीन प्रिफर्ड होगा in in respect to chlorobenzene, bromobenzene या आयोडोबेंजीन के केस में। तो ये सिंपल रिएक्शंस होते हैं। क्लोराइड इसमें हम ये ऐड करेंगे F E C L three या फिर फेरिक क्लोराइड या फिर एल्यूमिनियम क्लोराइड, इसमें एक तरीके से कैटलिस्ट की तरह काम करेंगे और बनेगा क्लोरोबेंजीन। स्टेप भी सिमिलर होते हैं बाकी जैसे सिंपल जो benzene है लिख लीजिए आप। तो ये उसके बेसिक स्टेप्स हैं। पहले जो आपका क्या होगा फॉर्मेशन ऑफ इलेक्ट्रोफाइल, तो इसमें जो क्लोराइड है फ्लोराइड क्लोराइड रिएक्ट करेगा, क्या बनाएगा आपका क्लोरीन प्लस और F E C L four minus. तो ये जो आपके इलेक्ट्रोफाइल है वो फिर अटैक करेंगे इस एरोमेटिक रिंग पे और क्या होगा आपका यहाँ बॉन्ड बनेगा, क्या बनेगा कार्बोनियम आयन, ये स्टेबिलिटी मेंटेन करेगा। उसके बाद जो ये एच आयन का बॉन्ड्स हैं वापस अपने एरोमेटिक मेंटेन करने के लिए रिंग को दे देंगे और ये जो आपके इलेक्ट्रोफाइल है वो इस न्यूक्लियोफाइल के साथ में जो कि सब इसमें बना हुआ है साथ में अटैच होगा तो क्या क्या बनेगा आपका एच सी एल और F E C L three, और ये फिर जो है आपके वापस इसमें एडअप रहेंगे और ये होगा आपका क्लोरोबेंजीन। तो ये उसके बेसिक प्रोसेस है आपके halogenation का। तो ये सेम होते हैं आपके फ्लोराइड के साथ में, क्लोराइड के साथ में, ब्रोमाइड या फिर आयोडीन के साथ में सेम होंगे। तो आप चाहे तो नोट कर सकते हैं। अब आते हैं हम लोग Friedel Crafts alkylation and acylation. So Friedel Crafts alkylation, तो इसमें जो है आपके एल्काइल मॉलिक्यूल जो हैं ऐड होंगे आपके benzene में, जो एक तरीके से electrophilic substitution reactions हैं आपके benzene का। तो हम जैसे कि बात करें हम लोग रिएक्शन के बारे में, इस पर जो है एल्काइल हैलाइड यूज़ होते हैं इसे रिएक्टेंट, और आपके जो एल्यूमिनियम क्लोराइड है वो यूज़ होंगे इसे कैटलिस्ट। तो इसमें जो benzene है वो रिएक्ट करेगा आपके मिथाइल क्लोराइड या फिर इथाइल क्लोराइड या फिर प्रोपाइल क्लोराइड्स, जिससे भी हो उससे बनेगा प्रोडक्ट। लेकिन कुछ इसके लिमिटेशन भी हैं जो कि हम आगे बात करेंगे, जो ड्रॉबैक हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इस कंडीशन में जो है आपके अब बनेगा बनेगा आपका मिथाइल benzene या फिर टॉलवीन और बनेगा आपका एच सी एल। अब ये कैसे बनता है इसको हम देख लेते हैं वन बाई वन। जैसे हम जानते हैं पहला क्या स्टेप, फॉर्मेशन ऑफ इलेक्ट्रोफाइल। तो ये जो आपके रिएक्टेंट हैं, जो आपके एल्काइल हैलाइड है या फिर मिथाइल क्लोराइड है, वो आपके एल्यूमिनियम क्लोराइड के साथ में रिएक्ट करेगा और क्या बनाएगा आपका कार्बोनियम, आपके कार्बोनियम आयन, जो कि एक तरीके से इलेक्ट्रोफाइल है, C H three plus methyl carbonium ion.
और बनाएगा A L C L four minus. तो ये फिर जो आपके इलेक्ट्रोफाइल हैं, जिसको हम बोलते हैं इलेक्ट्रोफाइल, ये इलेक्ट्रोफाइल फिर जो सेकंड स्टेप में जो है आपके एरोमेटिक रिंग में जो इलेक्ट्रॉन पाई क्लाउड है, पाई इलेक्ट्रॉन क्लाउड है, उस पर अटैक करेगा। Means attack of the electrophile to the aromatic ring and formation of carbonium ion in the aromatic ring. तो ये इस तरीके से बनेगा, ठीक है। यहाँ पे एडअप होगा, ये यहाँ पे एक तरीके से अटैक करेगा और इस तरीके से बनेगा। ये आपकी स्टेबिलिटी मेंटेन रहेगा एरोमेटिक रिंग के लिए। तो अल्टीमेटली ये जो है बॉन्ड वापस अपने एरोमेटिक रिंग को दे देगा ताकि वो एरोमेटिसिटी मेंटेन हो सके। और फिर ये जो आपके इलेक्ट्रिकली साथ में जो बना हुआ है आपके न्यूक्लियोफाइल, वो इस एच को पे अटैक करेगा और क्या बनाएगा, एच सी एल और A L C L three. अब बचा क्या, मिथाइल ग्रुप, तो ये ऑलरेडी इसमें एडअप रहेगा। तो इस तरीके से बनेगा आपका methyl benzene in the Friedel Crafts alkylation. पर इसमें कुछ लिमिटेशंस हैं। तो पहला लिमिटेशन ये है, बात करें हम लिमिटेशन की, तो इसमें जो है हम रिएक्शन को स्टॉप नहीं कर सकते, we can't stop the reactions. तो अल्टीमेटली क्या होता है, अगर हम मिथाइल क्लोराइड को एडिशनल अमाउंट पे ऐड कर दें तो रिएक्शंस चलते रहते हैं और कहीं ना कहीं मिथाइल benzene से या फिर टोलुइन से बनेगा जाइलिन या फिर डाईमिथाइल benzene या फिर ट्राईमिथाइल benzene भी बन सकता है। तो इस रिएक्शन के थ्रू जो है हम जो हैं इसमें आपके इस तरीके से मतलब वन मिथाइल benzene या फिर डाई मिथाइल benzene या फिर आपके ट्राई मिथाइल benzene भी बन सकता है, क्योंकि ये रिएक्शन जो है स्टॉप हम नहीं कर सकते हैं। और सेकंड सेकंड ये हो गया लिमिटेशन नंबर वन। सेकंड है कि अगर इस पे जो है हम इथाइल और मिथाइल तो पॉसिबल है, मिथाइल benzene और इथाइल benzene, लेकिन प्रोपाइल benzene इस पे पॉसिबल नहीं है, क्योंकि अगर हम इसके इसके बजाय हम C H three C H two C H two C L लेंगे तो सेम बनेगा, क्या बनेगा का C H three C H two C L plus बनेगा। यहाँ पे आ, आ जाएगा। इस कंडीशन में क्या होगा, यहाँ पे जो है जो कार्बोनियम आयन है वो क्या बनेंगे, C H three C H two C H two plus, लेकिन ये प्राइमरी कार्बोनियम आयन है और ये अनस्टेबल होता है, इसलिए अपनी स्टेबिलिटी को मेंटेन करने के लिए क्या बनेगा, सेकेंडरी कार्बोनियम आयन। जैसे हम जानते हैं कि tertiary carbonium ion is most stable than the secondary and primary. तो अल्टीमेटली ये चेंज होगा आपके किसमें, C H three C H plus C H three इस फॉर्म में। ये फिर आपके एडअप होगा इस रिंग के साथ में, तो इसलिए अल्टीमेटली जो प्रोडक्ट है वो क्या बनेगा, क्या बनेगा, आइसोप्रोपाइल benzene, इस तरीके से। इसलिए इसमें दो मेन ड्रॉबैक हैं, लिमिटेशन है। इसलिए अगर हमको, अगर हमको बनाना है प्रोपाइल benzene तो उस केस में हम ये रिएक्शन फॉलो ना करके हम करते हैं Friedel Crafts S, Friedel Crafts acylation plus Clemmensen reduction, जो कि हम आगे बात करेंगे। So if you want to note please take screenshot, then I will discuss the Friedel Crafts acylation reaction. अब बात करते हैं हम लोग Friedel Crafts acylation reaction के बारे में, जो कि सिमिलर होता है आपके एल्काइलेशन की तरह ही। इसमें हम यूज़ करते हैं एल्किल, हम करते हैं एसिटाइल क्लोराइड या फिर C H three C O C L के साथ हम करते हैं, यूज़ करते हैं कैटलिस्ट के रूप में एल्यूमिनियम क्लोराइड। उसमें सेम था, मिथाइल क्लोराइड था, इसमें आपका एसिटाइल क्लोराइड है। तो इसको हम रिएक्ट कराएंगे तो क्या बनेगा आपका एसिटोफिनोन बनेगा और बनेगा एच सी एल। तो कैसे बनता है, सिमिलर प्रोसेस से बनेगा। पहले बनेगा आपका फॉर्मेशन ऑफ इलेक्ट्रोफाइल। तो एक तरीके से ये जो कंपाउंड्स हैं सी एच थ्री सी ओ वो इलेक्ट्रोफाइल की तरह काम करते हैं और बनेगा ए एल सी एल फोर जो कि न्यूक्लियोफाइल है, ठीक है। अब ये जो है इसमें इस रिंग पर अटैक करेंगे, मैं सेकंड स्टेप क्या होगा, attack of the electrophile to the aromatic ring and formation of carbonium ion. तो इस तरीके से ये अटैक करेंगे और ये वापस में बॉन्ड बनाएंगे, बनेगा कार्बोनियम आयन, इसकी रेजोनेंस स्टेबिलिटी होगी। और उसके बाद ये जो इलेक्ट्रोफाइल है ये इस पर अटैक करेगा और ये बॉन्ड जो है अपने एरोमेटिक स्टेबिलिटी को मेंटेन करने के लिए वापस दे देगा एरोमेटिक रिंग पे, और ये जो बनेगा बॉन्ड यहाँ पे, और एच जो है साथ में क्या बनाएगा एच सी एल और एल सी एल थ्री और बनेगा आपका एसिटोफिनोन। तो एक है आपका basic reactions of the Friedel Friedel Crafts acylation. अब इसका यूज़ क्या है, जैसे हमने कहा था Friedel Crafts alkylation के केस में जो है हम इथाइल और मिथाइल तो बना सकते हैं, लेकिन प्रोपाइल ब्यूटाइल वगैरह नहीं बना सकते, क्योंकि वो जो है आपके जब कार्बोनियम आयन बनेगा तो उस केस में वो रीअरेंज हो सकते हैं उसकी स्टेबिलिटी के अनुसार। लेकिन इसके साथ में अगर हम Friedel Crafts acylation plus Clemmensen reduction Clemmensen reduction को यूज़ करें तो हम बना सकते हैं एन प्रोपाइल या एन ब्यूटाइल benzene. तो उसके केस में क्या करेंगे हम लोग, तो इस केस में हम क्या करेंगे, benzene के साथ में हम ऐड करेंगे C H three C H two C O C L. यहाँ पे क्या कर रहे थे, एसिटाइल क्लोराइड या C H three C O C L, तो हम ये करेंगे C H three C H two C O C L. तो इस केस में जो कार्बोनियम आयन बनेगा, सॉरी, या फिर आपका जो इलेक्ट्रोफाइल बनेगा वो होगा आपका C H three C H two C O plus यहाँ पे होगा। तो ये जो है फिर एडअप होंगे आपके इस तरीके से, ठीक है, benzene के साथ में C O C H two C H three. इसको फिर जो है हम जो क्लेमजन रिडक्शन है, मीन्स हम इसमें जिंक और आपके मरकरी यूज़ करके एसिडिक मीडिया पे एच सी एल के साथ में एसिडिक मीडिया पे हम इसको रिडक्शन कराएंगे, तो ये जो ऑक्सीजन है वो आपके जो कीटोन है वो रिड्यूस्ड हो जाएगा और क्या बनेगा आपका इस तरीके से एन प्रोपाइल benzene. तो ये पॉसिबिलिटी है और एच टू बाहर निकलेगा। तो इस मेथड से हम एन प्रोपाइल benzene भी बना सकते हैं, जबकि friedel crafts alkylation में ये पॉसिबिलिटी नहीं था। So this is the basic electrophilic substitution reactions of the benzene, and if you want to note please take a screenshot, and if you like my videos please press the like button, share with your friend, and any feedback please comment on the comment section that motivates me for the upcoming videos. In last, thank you, keep watching.